तो कहानी की शुरुवात होती है रोज के खतम होने के छे दिन बाद जहाँ पर वो जो स्माइल वड़ा कर्स था वो अब जोल की उपर आ चुका था जो कि अब अपने कर्स को शिफ्ट करने ही कोई श्मल अबा हुआ है और आप जानते हो कि इस कर्स के अंदर इंसान को खाली 6-7 दिन का ही वक्त मिलता है कई लोग तो 4 दिन में नहीं दिख पाते करब जोल को एक आईरिया आता है कि वो दो क्रिमिनल्स के पास में जाएगा जिससे की जोल बहुती ज़दा परिशान हो गया था क्योंकि उसका यो प्लैन दा वो फेलो चुका है लेकिन तभी उसकी किस्मत काफी अच्छी निकलती है होता यह है कि वहाँ पर लुइस नाम का एक और डर दीर अरा आता है जो की चुके से ही सब देख रहा था वो वहाँ से माल लेने आया था जिसकी चलते जोल को एसास होता है कि फाइनली उसका प्लैन सक्से सुल रहा और अब यह जो कर्स था वो उसकी उपर चला जाएगा यानि की लूइस की उपर Anyway जब वो वहां से बाहर जाने लागता है लेकिन बाहर और वी ज़दा गैंग्स्टर्स जो देहें वो उस पर गोलियां चलाने लागते हैं लिंसे पशने कीले वो backside विंनों से बागता है लेकिन तबी एक ट्रक के नीचे आकर वो अपनी जान गवा देता है और यहां उसका शरीर पूरी तरह से तुकड़ों में बट गया था जिसके खोन के कतरे शरीर के तुकड़े स्माइल फार्म करते है जो की इस मोवी कर्स का और एंटीटी का नाम है जहां से अब असली मोवी शुरुवात होगी यानि की पिछले मोवी के कैरेक्टर जो थे वो इस वक्क खतम हो चुके थे और सबसे बड़ी बात यह है कि स्माइल एंटीटी को अगर आप शिफ्ट करवा भी देते हो कर्स को तोड़ भी देते हो तो भी आपके साथ कुछ अच्छा नहीं होता लास्ट मोवी के अंदर जिसने ऐसा किया था वो जिल के अंदर था और यह स्काई असल में सबस्टेंस अब्यूस का शिकार हो भी थी जो कि अपने बॉइफ्रेंड पॉल हुटसन के साथ बहुती जादा डर्ग्स को लेने लगी थी नशा करने लगी थी और एक दिन उसी नशे की हालत में अपने ग्रैन वर्डोर के दोरान वो पॉल की साथ पुशकर से छोड़ा है और आज वो अपने करियर में वापस लौट रही है वो अपनी मैनेजर और सपोर्ट सिस्टम यानिकी अपनी माँ एलिजबेट को पी ए जोश्वा को और सभी फैंस को चाहने वालों को थेंक्यू करती है जिनकी दूआ और सपोर्ट से वो मौत रू प्रजेट के लिए डांस पैट्पेस करते हुए देखते हैं इसके अंदर उसे कुछ स्टेप्स के अंदर दिक्कत आ रही थी और तभी वो रेस्ट रूम में जाती है यहां पर वो भी बैक को देखती है जिस पर सरजरी मार्ट थे उसके पेट पर भी वो मार्ट होते हैं औ कर वो डर से वो डाबेट वाश्रूम में गिरा देती है तो अब उसके पास और कोई टर्ट नहीं वचा था अब एलिजबेट और जोश्वा उसे उसके होटर डॉप करने निकल जाते हैं लेकिन वो डर्ट से काफी परिशान होती है तो रास्ते में लूइस को मैसेच कर दे कि वो यहाँ पर क्या कर रही है जिस पर वो कहती है कि उसने ही तो उसे मैसेच किया था कि वो यहाँ पर आ जाए लेकिन शौकिंगली वो बोलता है कि उसने उसे कोई मैसेच नहीं किया था और हम समझपाते हैं कि यह मैसेच असल में उसी एंटीटी ने उससे करवाया ताकि कि वो अपना ग्रीटर एसकेप तयार कर पाएं। आप जानते हो कि इसको नए नए विक्टिम्स की जरत पढ़ती है हर छे दिन के बाद में। अब स्काई उससे ड्रप्स मांती है जो लेने वो अंदर चला जाता है लेकिन वो अभी भी बहुत दरा हुआ था। वो घर से भी नहीं निकल पा रहा था पागल सा हो चुका था। वो थोड़ी सीव डर जाती है और वो उसी तरह हसते हुए एक 15 किलो की बेट बेट उदाकर खुद के चहरे पर बार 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 वार करता है जब तक कि उसका चहरा पूरी तरह खतर नहीं हो जाता। उसके पूरे चहरे पे सब कुछ मिट चुका था लेकिन वो स्माइल उसके तोते हुए खोन से सने चहरे पर अभी भी चिपकी हुई थी। जिसकी चलते स्काई ये नजारा देखकर वहीं पर वोमिट कर देती है और हम जानते हैं कि अब ये कर्ज जो है वो स्काई की ओपर शिफ्ट हो चुका था और इसलिए एंटीडे ने उसे यहाँ तक आने का निमंदरन दिया था अब स्काई इन सबसे बहुत परिशान हो जा जिससे उसको थोड़ा सा और स्ट्रेस होने लगता है कर थोड़ी देर के बाद वो सोने चली जाती है जिसे रात में कुछ अजीब सी आवादे सुनाई देती हैं जिनसे वो काफी परिशान होकर यहां महा देखती है लेकिन उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता याने कि उस फ्रेंड जैमा से कॉन्टेट कर ले जिसके साथ उसकी चीज़े एक साल पहले खराब होवे थी और उनके बीच कोई बातचीत नहीं है अब तभी बहाँ पर स्काई का एक पुराना फ्रेंड आता है जो कि उसे एक चैरेटी इवन्ट पर ऐसा गेस्ट आने का प्रभूजल लेता है जिसे वो आराम से कुझे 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 कर लेती है अब अगले दिन हम उसके नए प्रोजेक्ट के फोटो शूट को देखते हैं जहां पर वो अलग अलग कॉस्ट्यूम्स में फोटो शूट करवाती है लेकिन एक कॉस्ट्यूम को चेंड करते टाइम वो थोड़ी इसी अनकमपर्टेबल थी केरा वो उपनी केविन के अंदर आती है जहां पर फिर से परिशान थी क्योंकि उसने लुईस की हालत को देखकर वहां पर वोमिट कर दिया था और उसे ये टेंशन दी कि उसका डीने क्राइम सीन पर मिल सकता है जिसे वो गोगल से कंफरम करने ल जाती है क्योंकि इसका सीधा मतलब ये था कि कोई तो जानता था कि जब लुईस का दम हुआ था तो वहां पर मौजूद थी अब उसकी परेशानी बढ़ती जा रही थी कि तभी उसे फिर से वो रात वाली आवास सुनाई देती है जिससे वो परेशान होकर यहां वहां दे जाती है और तभी उसकी मां अंदर आती है और सब कुछ नौर्मल था जैसा कि हमेशा होता है कर अब तभी वो बातों को गुमाती है कि उसे एक स्पाइडर दिखाए दिया था इसलिए उचला रही थी वो ये कहती है कि वो ये ड्रेस नहीं पहनेगी क्योंकि उसके अंदर उसका पेट का बड़ा सा कर्ट साफ नजर आ रहा है जिस पर उसकी मां उसे समझा कर लाइट अप करने ही कोईश करती है अब अगले सीन्स में हम उसके प्राजेट को कम्प्रीट होता देखते हैं जिसके बाद एक फैन मीड इवन्ट होता है जिसके अंदर अलब-अलब टा परिशान हो जाती है और सेक्योरिटी वाला उसादने को वहां से ले जाता है अब वो खुद को काम डाउन करती है और फिर अगले फैन को बलाती है जूकी बच्ची होती है लेकिन ये बच्ची काफी जादा ही क्रीपी स्माइल कर रही थी इसको देखकर वो बहुत ही अंकम पास पहुंच जाएकी अब स्काय तभी पानी पीकर अपना मोट टीक करती है प्यानो प्ले करके गाना बने लगती है कि तभी अचानक से उसका जो ब्लास वाटर बटल होता है वो अपने आप ही टेबल से नीचे गिर कर डूप जाता है वो इससे काफी परेशान हो जाती है जिस पर स्काय ने और्टोग्राफ दिया था वो आगे देखती है तो उस आदमी के सारे कपड़े फ्लोर पर पड़े हुए थे इंकलोडिंग उसके इनर वेर्स और वो रूम में देखती है तो वो आदमी नेकर उसके सामने खड़ा हुआ था तभी रूम की लाइट्स अप इनर बेर्स अदम सही टेबल पर रक्की हुई थी और फ्लोर पर कोई कपड़ी भी नहीं थे जयाने कि ये सारे के सारे उसके ह teilूसेनेशन थे तब इसको सुनकर संबर स्काय थोड़ा सा शॉप डूचाती है योगि उसके से षब सetrलड़ से सामने अजीब अजीब चीज़े होती हैं तभी वो उसे लूइस के बारे में बता देती है कि उसने उसके सामने खुद को खतम कर लिया था और अब उसका स्माइल करता हुआ चहरा उसे सब जगा होंट करता है तो उसे क्या करना चाहिए तभी जैमा उसे समालती है और समझाती है और आज रात उसके साथ ही रुखने के लिए बोलती है अब वो दोनों सो जाती है लेकिन रात को स्काई अपने एक्सिरेंट का नायर मेर देखती है जिससे वो बहुत दर कर जाती है और जैमा उससे पूछती है कि क्या हुआ तो वो बताती है कि आप बहुत ही जदा परेश है जिसको सुनकर तो स्काई शौक सी पूछते कि उसने अभी क्या बोला लेकिन जैमा कुछ भी ना बोलते हुए क्रीपी स्माइल करने लगती है जिससे की स्काई बहुत ही जादर डर जाती है और अब तभी जैमा के चेहरे को देखते हुए स्काई को एक्सिरेंट की विज चाहती थी हाला कि उसे खुद अपने तोर की प्रिपरेशन करने के लिए जाना था इसको पिक करने उसकी मा भी आ चुकी है अब वो तोर के लिए डान चूट पर जाती है जहां पर वो अचानक से गिर पड़ती है और उसके तोटे हुए लेक्स उसे रिकाई देते हैं इसक अब तक बहुत परिशान होकर अपने मेकब रूम में आ जाती है जहां पर बाहर उसे जोश्वा क्रीपी समाई के साथ दिखाई देता है तब ही वो अंदर जाती है तो पूरा मेकब रूम तहस नहस हो रखता था सब जगा मैस वेला हुआ था तोर फोरो रखी थी वो बाहर कर जौश्वा पर गुसा करती है कि ये सब उस ने किया है और किया तो क्यों किया इस पर वो क्यों किया इस पर वो कहता है कि उसने कुछ भी नहीं किया curly इडुए अर अ Zusch wła सब्सक्राइब है कहती है कि शायद वो उसके लिए अभी ready नहीं है लेकिन उसके मावों से यह समझाती है कि उसे इस डूर की जरूत है और अगर वो यह सोच रही है कि सब उससे hate करते हैं तो कोई भी उससे hate नहीं करता सब उसे चाहता है साथ ही साथ उसे वो charity event भी attend करना चाहिए क्योंकि वो जुबान दे चुकी है जिससे वो कभी नहीं मुकरती और तोर से पहले वो event उसके लिए काफी जरूरी भी होगा कैरब शाम को वो टोर पर जाती है और backstage पर जैमा को message करती है लेकिन तब यूसे unknown number से एक और text आता है कि उसे पता है कि वो pop singer sky riley है जिसे पढ़कर वो और परिशान हो जाती है यानि कि sky को इस बात की confirmation हो चुकी थी कि जब वो Lewis के साथ उस दन थी कि ये चीज किसे ने देख अब तभी उसे stage पर बुलाए जाता है लेकिन जाने से पहरे उसे एक मक्की बहुत परिशान कर रही थी जिसे बवाने के चपकर में वो अपनी lipstick तब भी खराप पर लेती है अब वो stage पर आती है जहां पर उसे टेली प्रॉम्टर से एक speech बोल कर वापस जाना था लेकिन speech ब वापस अने लगी थी तो वो उसे रीर करती है और अगले guest को बुलाती है जिसका नाम शौकिंगली होता है पॉल यूटसन जिसको पड़ते ही वो हिल जाती है क्योंकि पॉल उसका ही boyfriend था और उस जिन वो एक्सरेंड में उसकी आँकों की सामने ही कतम हो गया था वो परेशा पर बोल रही थी कि पॉल मर चुका है वो नहीं रहा और ये जूट है तब उसके पीचे खड़ी हुई ओल्ड लेरी उसको समानने के लिए उस पर हाथ रखती है लेकिन उसे यहां पर हौंड करता हुआ पॉल दिखाए देता है जिसको वो जोर से दक्का देती है लेकिन वो बहुती सीरियस डेंजर में है और वो परसन उसकी हेल्प कर सकता है और उने जल्दी ही मिलने की जरौत है खेर अब वो उसे टेस्ट करती है कि है कौन तो आगे से ये रिप्लाय आता है कि जो चीज़े उसे दिख रही है वो इमेजन नहीं कर रही है बलकि वो सब बिलकुल है खेर अब वो अननोन परसन उसे लुईस का वीडियो भेजता है जिसके अंदर लुईस भी उनसा ब होन्तिंग को और उन समाइल्स को फेस कर रहा था और अब यहाँ भी तबी स्माइलिंग लुईस उसे हांट करता है जिससे वो बहुत डर जाती है तब ही वो परेशान हो कि जो अभी सकाई-फेस कर रही है जो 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 चीजे होंट करती है यह असल बाने वाला मरने से पहले होंटिंग्स और स्मायल देखता है जो कि असल में वही सुपर नैचरल एंटिडी या फिर डीमन है जो कि स्माइलिंग लोगों का फेस लेकर विक्टिम के सामने आकर उसे हौन करता है जो कि उनके वर्स नाइट मेर्स होता है ये कर्स काई पर आया लूइस से जिस पर आया था जोल से जिस पर आया था उसकी डॉक्टर दोस्त यानि कि उसकी एक्स गर्ल फेंड रोस से और रोस की उपर आया था उसकी पेशन से और इसी कर्स की वज़र से उसने अपने भाई को भी खोया था पर आपको याद हो कि ऐसा पहला केश शायद से ब्राजील के अंदर दिखाई दिया था कैर मौरीस का यो भाई होता है वो उसे बताने की कोईश करता रहता था कि उसके साथ क्या हो रहा है लेकिन तब उसने उसे पागल समझा और एक दिन उसके भाई ने अपना जबड़ा उखाड़ कर अपनी जानकवा थी वो आगी ये बोलता है कि तब से ही वो इस कर्स को ट्रैक कर रहा है और ये किसी पैरसाइट की तरह है लीच की तरह है जो की अपने विक्टिम को होस्ट बना कर उसके ट्रामा, दर और बैर मेमरीज के उपर फीड करता है और जब उसका पैर भर जाता है तब वो एक हफ़ते के अंदर उन्हें पदस करके खतम कर देता है लेकिन किसी और के सामने ताकि वो उस व्यक्ति के उपर चला जाए और यही स्काई के साथ हुआ था और उसके साथ आगे भी यही होने वाला है अब as usual स्काई को इन बातों पर इतना यकीन नहीं था लेकिन उसे हल्प भी चाहिए थी तो वो बताता है कि यह एक पैरसाइट है मतलब कि एक होस्ट के बिना यही जिन्दा नहीं रह सकता तो विक्टिम किसी के सामने खुद को मारे उससे पहले ही वो खुद कतम हो जाए तो यह कर्स आगे पास-उन हो ही नहीं पाएगा और पास ओन नहीं होगा तो बिना होस्ट के खतम हो जाएगा और यह सब सुनकर स्काई कब उस सफर जाता है एस वो आदमी उसे मानने की बात कर रहा था तब उसको समझाता है कि वो इक नर्स है और वो उसे मानने की बात नहीं कर रहा है बस ये बोल रहा है कि वो उसका हार्ट कुछ वक्त के लिए रोपतेगा और जैसे ही वो कर्स उससे हटेगा तो वो उसकी हार्ट को फिर से जिन्दा कर देंगे लेकिन स्काई ओविसली इस चीज़ के लिए रही नहीं होती वो किसी अंजान पर वरोसा क्यों करती इसकी चलती ओसे वहाँ पर लोग पंचानने लगते है यसकी चलते हुआ हो वहाँ से निकल जाती है और वेसी बात है वो मौरीज से मिल ले आया-ई थी और यहाँ पर बाते बन जाती है लें मन जाती अब धूरी तेर के बाद में वो खुद को संभाल कर बाहर आती है तो अब उसे उसके बैर डांसर्स दिखाई देते हैं जो कि उसी क्रीपी स्माइल के साथ उससे देख रहे थे लेकिन तब ही वो लोग देरे जिले उसके और बढ़ने लगते हैं लेकिन मौन से बचकर बागन के नशे में जबरा शुरू कर देते हैं और वो गुस्से में स्टेरिंग को कीश देती है जिसकी वज़ा से वो एक्सरेंट हुआ था जिसके अंदर पॉल की जान चली गई थी यानिकी रियालिटी में हुआ यह था और यह जो ट्रॉपर सीन हमने देखा यह स्काई अपने नाइट मेर में हमेशा दिखा करती थी उसे हमेशा ही गेल्ट था पॉल की मौत का उसको लगता था कि उसने उसको कतम किया इसके बाद स्काई की आँख खुलती है तो वो खुद को एक वेल लेस रिट्रीड में पाती है और उसके सामने उसकी माँ पैथी हुई थी वो बता पूरा करियर कतम हुचाएगा इसे बनाने में उन्होंने अपना पूरा वह पूरी उमर और पैसा लगा दिया जिस पर स्काई गुश्से में ये कहती है कि अगर वो फील कर पाती कि उसके दिमाग में क्या है तब उनको समझ में आता और तब यह अचानक से ही अलिजबेट वही creepy smile करने लगती है और evil voice में ये बोलती है कि उसने उसके दिमाग को चका है यानि कि टेस्ट किया है और तब ही वो मेरर तोड़ कर एक glass piece निकाल लेती है और उसी creepy smile के साथ अपनी garden पर strap करती है चीरा बना देती है और अपनी आखों को फोर लेती है ये देखकर स्काई कावरा कर यहां से बाहर बागने लगती है लेकिन दर्वाजे तक आने पर वो ये देखती है कि उसके हाथ में ही वो glass piece था और उसकी मा जो थी वो नीचे परीवी थी उसने अपना दम दोर दिया था यानि कि स्काई नहीं अपनी मा को मारा लेकिन NTT ने ऐसा दिखाया कि ये सब उसकी मा खुद कर रही है अब इन सबसे वो बहुती जारा परिशान होकर तूट जाती है और इस कर्स को खतम करने का फैसला ले लेती है वो कपरे बदल कर यहां से बाहर जाती है जिसे जोश्वा देख लेता है सबी लोग उसे घेर लेते है लेकिन वो एक सिक्योरिटी कार की गन लेकर वहां से निकल जाती है बाहर अब उसे जैमा मिलती है जो कि उसे समालती है और स्काई अपनी कार लेकर यहां से भावने लगती है लेकिन जैमा उसके साथ ही चलने की जिद करती है अब रास्ते में वो मौरीस से एडरस मानती है जहां पर वो प्रक्रिया करनी थी यानि कि जिससे ये कर्स तूटिया था तब ही स्काई अब जैमा को कार रोगने के लिए कहती है ताकि वो यहाँ से चली जाए क्योंकि अब वो किसी और का बुरा नहीं कर सकती लेकिन जैमा कहती है कि वो उससे ऐसे अकेले नहीं चूरेगी तब ही स्काई को एक कॉल आता है और ये कॉल है जैमा का जिसने स्काई का उस दिन का वोईस मैसेज आज देखा था और वो उससे कभी मिलने ही नहीं आई थी जी याँ उसने कोई भी रात उसके साथ नहीं बिताई कोई बात कभी नहीं करी और जो अभी उसके साथ है वो असल में वही एंटिटी है जिसने जैमा का रूप ले रखा था तब ही वो एंटिटी याने की जिसने जैमा का रूप लिया हुआ था वो स्काई को चुरारे लगती है कि अब उसका कोई साथ नहीं देगा सब उससे नफरत करते हैं लेकिन वो खुद को समाल कर खुद से कहती है कि ये सब उसके दिमाग की उपजा है और उसे कंट्रोल वापस लेना होगा और ऐसा ही होता है वो अपना कंट्रोल वापस ले लेती है और वहां से तब ही जैमा गायब हो जाती है और अभी तक स्काई ही कार ड्राइब कर रही थी एनिमीज अब वो मौरीज के पास पहुँशती है जिसने एक अबेनन पीजा हर्ट बिरलिंग को लेकर रखा हुआ था क्योंकि यहाँ पर एक फ्रीजर है जो कि उसके दिमाग को कुछ टाइम तक फ्रीज कर सकता था एस हर्ट रूपने पर दिमाग पहले डेमेज होने लगेगा तो उन्हें उस चीज को भी रूपना है तभी वो उसे पोरा प्रोसेस समझा देता है जिसकी अंदर उसे एक इंजेक्शन लगाया जाएगा जिससे कि उसका हर्ट रूप जाएगा जिसके बाद उसके हर्ट को फिर से शुरू करा जाएगा अब वो कुछ काम से बहाँ जाता है कि तभी स्काय को चट पर लटकी हुई एक्सिडेंट वाली स्काय दिखाई रहती है और अभी वो स्काई के सामने स्काई के ही सबसे बड़े ट्राउमा याने की खुद की ही इविल प्रूप में आई है वो उसे मारने के लिए उसके अंदर जाने के लिए उसका मुझ खूलने लगती है और अब स्काई अपना कंट्रोल वापस लेकर उसके हाथ को काट लेती है और उस इंजेक्शन को खुद में ही इंजेक्ट करती है जिससे कि उसका हार्ट रुप जाएगा वो एंटिटी इस अब देखकर गवराने का नाटप करती है रोने लगती है क्योंकि अभी भी वो उसके दिमाग के साथी खेल रहे थी उसने कोई इंजेक्शन कभी खुद की अंदर इंजेक्ट किया ही रही और अब वो उसे एक क्लॉजर में बंद कर देती है जो की खुलता है यानि की जो जो उसने अब तक देखा और हमने देखा ये सारी की सारी उस एंटिटी की हांटिंग्स थी और उसे अब अपने सामने दूसरी स्काई दिखाए देती है इसको और कोई नहीं देख पाता जिसके पेट को कट करके फार कर वो एंटिटी अपने ट्रूफों में बहार आती है जो कि एक बहुती बड़ा बिना स्किन वाला स्वाइलिंग फेस से बढ़ा हुआ मांस्टर यर्डी मन था फाइनली अब वो स्काई के मूग को फार कर उसके अंदर चला जाता है और वहाँ पर मौजूर बाकी लोग उसे नहीं देख पाते है जैसे कि आखरी मूवी में एन्निंग में रोज के साथ हुआ था यानि कि एन्टिटी अफाइनली अपने अंदिम चरन पर आ चुकी थी और उसने फाइनली स्काई को पूरी तरह से पजस कर लिया था अब जो स्काई होती है यानि कि रियल स्काई थी उसके चहरे पर वही क्रीबी स्माइल आ जाती है जो कि सब के सामने अपनी आख के अंदर माइक को भुजा कर खुद को खतम कर लेती है और अब उसके जरिये यह जब कर्स था यह श्राप था जो कि पहले एक विक्टिम के उपर जाया करता था यहाँ पर एक साथ हजारों लोगों पर पहच चुका है रीजन विंग की एंटिटी समच चुकी जी कि अब लोगों को इस कर्स को ब्रेक करने का तरीका मिल चुका था लेकिन अगर यह लाखों और करोडों लोगों के अंदर आ जाएगा तो लोग इसको कैसे रोकेंगे और हम जानते हैं कि इस स्माइल एंटिटी की मौत का खेल आके हमेशा चलता ही रहेगा इसे के साथ में स्माइल टू मुवी ही पर खतम हो जाती है तो दोस्तों ये थी स्माइल टू फिल्म की कहानी उमिद करता हूँ कि आपको पसंदाई होगी और आपने लोडिस किया होगा कि ये जो साल है न वो प्रीक्वेल्स का या फिर सीक्वेल्स का ही चल रहा है कितनी सारी मुवी ऐसी है जिनके पार्क टू आये है या फिर उनका प्रीक्वेल आया है तो इस साल को हम होरर प्रीक्वेल सीक्वेल इयर कह सकते हैं अब देखोए जो entity है इसके बार में कुछ भी detail में बताया नहीं गिया है यानि कि इसके origins जो है वो बिलकुल unknown है और मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस movie का third part बनता है तो वो पक का prequel होना चाहिए ना कि sequel और अगर sequel आता भी है तो उसके अंदर हमें इसके origin ज़रूर बताया जाने शाहिए anyways मेरी हिसाब से ये M5 Vina रीमन हो सकता है जो कि लोगों के दर्द, दुख और पीरा के ओपर बहुती जादा feed करता है strong होता है और फिर जो गर्स होता है वो pass on होता ही रहता है मा की जो movie है काफी straightforward है यहाँ पर ऐसी कोई theory या फिर कुछ समझाने जैसे चीज़ नहीं है फिर भी अगर इस entity को समझा चाहे तो ये किसी भी व्यक्ति को पलस कर लेती है इसके चलते 7 दिन तक वो उसके साल बहुती जादा खतरनाफ चीज़े करती है, haunting सिखवाती है जाने कि उसके डर पर, उसकी sadness पर, guilt पर feed करती है और या 7 दिन आ जाता है या फिर 6 दिन की जो रात होती है तब ये entity क्या करती है कि उस व्यक्ति के जरिये किसी भी unknown person को बुलवा लेती है या फिर ऐसी situation create कर देती है कि वहाँ पर कोई ना कोई बंदा मौजूद होना चाहिए या फिर कोई लर्की मौजूद होनी चाहिए जिसके चलते उसी इंसान के सामने ये entity उस व्यक्ति का sacrifice करवाती है जिसको व्यक्ति देख लेता है जो कि उसके सामने खड़ा हुआ था और ये entity अब खुद को उसके उपर free run करवा लेती है और जिस किसी ने भी इस sacrifice को देखा होगा उसके उपर ये entity अब shift उचाती है यानि कि कर्स उसकी तरफ चला जाता है अब आपको ये कर्स समझ में आ चुका होगा मोवी समझ में आ गई होगी फिर भी अगर आपको कोई doubt है तो आप comment section ने पूछ सकते हैं तो वीडियो पसंदा यूट लाइक कर देना चानल की उपर नए है तो subscribe कर लीशे